हेलो फ्रेंड, आज से railway group d science के लिए previous year question series start करने वाले हैं। इस सीरीज में रेलवे के एग्जाम में पिछले 20 वर्षों में पूछे गए साइंस के सभी प्रश्नों को करने वाले हैं। इसके लिए खान सर की रेलवे की बुक सबसे बेस्ट है, क्योंकि इसमें सभी प्रश्न चैप्टर वाइज अलग-अलग दिए गए हैं। तो आज हम लोग biology से स्टार्ट करने वाले हैं। biology खत्म होने के बाद केमिस्ट्री, उसके बाद फिजिक्स को कवर किए जाएंगे। तो चलिए इस सीरीज का आज पहला वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज जीव विज्ञान के विभिन्न शाखाओं से पूछे गए सभी प्रश्न करने वाले हैं। पहला प्रश्न है, हीमेटोलॉजी का अध्ययन डैश से संबंधित है। हीमेटोलॉजी का अध्ययन रक्त से संबंधित है। हीमेटोलॉजी का अध्ययन रक्त से संबंधित है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर होगा रक्त। मार्फोलॉजी क्या है? मार्फोलॉजी जीव की आकृति, उसकी संरचना और विशिष्ट संरचनात्मक गुणों का अध्ययन है। मार्फोलॉजी जीव की आकृति, उसकी संरचना और विशिष्ट संरचनात्मक गुणों का अध्ययन है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से किसमें मनुष्य का अध्ययन होता है? तो मनुष्य का अध्ययन एंथ्रोपोलॉजी में होता है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर होगा, मनुष्य का अध्ययन एंथ्रोपोलॉजी में होता है। जंतु विज्ञान की किस शाखा का मानव जाति के समाजशास्त्र के अध्ययन से गहरा संबंध है? तो जंतु विज्ञान की एंथ्रोपोलॉजी शाखा का मानव जाति के समाजशास्त्र के अध्ययन से गहरा संबंध है। तो मानव जाति के समाजशास्त्र के अध्ययन से गहरा संबंध एंथ्रोपोलॉजी। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर होगा एंथ्रोपोलॉजी। निषेचन, विकास, विभाजन और विभिन्नता के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? तो भ्रूण विज्ञान। निषेचन, विकास, विभाजन और विभिन्नता के अध्ययन को भ्रूण विज्ञान के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। पौधे में बीमारियों का अध्ययन या वह तरीका जिससे पौधे विरोध करते हैं या संक्रमण से सामना करते हैं, तो ये क्या कहलाते हैं? फाइटोपैथोलॉजी। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर होगा फाइटोपैथोलॉजी। जीवित चीजों पर मृदा के प्रभाव का अध्ययन मृदा विज्ञान किस शाखा के अंतर्गत आता है? तो मृदा विज्ञान एडाफोलॉजी के शाखा के अंदर आता है। एडाफोलॉजी, मृदा विज्ञान एडाफोलॉजी शाखा के अंदर आता है।
निम्नलिखित में से शरीर विज्ञान एवं चिकित्सा की वह कौन सी शाखा है जो पुरुषों के विशिष्ट रोगों एवं स्थितियों से संबंधित है? तो एंट्रोलॉजी शरीर विज्ञान एवं चिकित्सा की वह शाखा है जो पुरुषों के विशिष्ट रोगों एवं स्थितियों से संबंधित है। एंट्रोलॉजी, ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर होगा एंट्रोलॉजी। निम्नलिखित में से चिकित्सा विज्ञान की कौन सी प्रशाखा यकृत के उपचार और अध्ययन से संबंधित है? तो यकृत के उपचार और अध्ययन से हेप्टोलॉजी संबंधित है। ऑप्शन बी, यकृत के उपचार एवं अध्ययन से हेप्टोलॉजी, ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। जीवों के वर्गीकरण से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं? तो जीव विज्ञान की शाखा को वर्गीकरण विज्ञान, जीवों के वर्गीकरण से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा को वर्गीकरण विज्ञान कहते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर होगा। जंतु विज्ञान किसका अध्ययन है? तो जंतु विज्ञान जानवरों का। जंतु विज्ञान किसका अध्ययन है? जानवरों का। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर होगा। विज्ञान की एक शाखा जो जीवन या पृथ्वी से परे मौजूद जीवन की संभावनाओं से संबंधित है उसको क्या कहा जाता है? तो विज्ञान की एक शाखा जो जीवन या पृथ्वी से परे मौजूद जीवन की संभावनाओं से संबंधित है उसे एक्सोबायोलॉजी कहते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर होगा एक्सोबायोलॉजी। डैश तत्वों और मानव जैसी प्रजातियां जैसे कि बंदर, वानर, वनमानुष आदि के व्यवहार का अध्ययन है। तो वानर, बंदर, वनमानुष के आदि के व्यवहार का अध्ययन प्राइमेटोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर होगा प्राइमेटोलॉजी। बंदर, वानर, वनमानुष के आदि के व्यवहार का अध्ययन प्राइमेटोलॉजी, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सा मकड़ियों का अध्ययन है? मकड़ियों का अध्ययन अर्कनोलॉजी। मकड़ियों का अध्ययन अर्कनोलॉजी, ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर होगा। सोरोलॉजी का अध्ययन है। सोरोलॉजी छिपकली, सोरोलॉजी छिपकली, मकड़ियों का अध्ययन अर्कनोलॉजी, सोरोलॉजी छिपकली। डैश लिखित दस्तावेज हैं जो एक मानव विज्ञानी संस्कृति का चित्रण दर्शाते अनुसंधान से तैयार करता है। तो एथनोग्राफी एक लिखित दस्तावेज है जो एक मानव विज्ञान संस्कृति का चित्रण दर्शाते अनुसंधान से तैयार करता है। एथनोग्राफी, एथनोग्राफी, ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर होगा एथनोग्राफी।
पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो पक्षियों के अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। ऑर्निथोलॉजी पक्षियों के अध्ययन को कहा जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर होगा ऑर्निथोलॉजी। प्राचीन काल के जानवरों, पौधों एवं अन्य जीवों के संरक्षित अवशेषों या चिन्हों के अध्ययन का विज्ञान क्या कहलाता है? तो जीवाश्म विज्ञान। प्राचीन काल के जानवर जानवरों, पौधों एवं अन्य जीवों के संरक्षित अवशेषों या चिन्हों के अध्ययन को जीवाश्म विज्ञान। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर होगा जीवाश्म विज्ञान। पेलोटोलॉजी, पैलियोटोलॉजी। पादप विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है? तो पादप विज्ञान में पौधे का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर होगा पौधे का अध्ययन पादप विज्ञान। ऑन्कोलॉजी किस बीमारी के उपचार से जुड़ा है? तो ऑन्कोलॉजी कैंसर से जुड़ा है। कैंसर बीमारी के उपचार से ऑन्कोलॉजी जुड़ा है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर। कवक विज्ञान क्या है? तो कवक विज्ञान कुकुरमुत्ता का अध्ययन है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर होगा कवक विज्ञान कुकुरमुत्ता का अध्ययन है। माइकोलॉजी डैश के अध्ययन से संबंधित है। तो माइकोलॉजी कवक के अध्ययन से संबंधित है। कवक विज्ञान कुकुरमुत्ता का अध्ययन, माइकोलॉजी कवक के अध्ययन से संबंधित है। ओनेरियोलॉजी किसका अध्ययन है? ओनेरियोलॉजी सपने का अध्ययन है। ऑप्शन बी ओनेरियोलॉजी सपने का अध्ययन है। सेरीकल्चर, सेरीकल्चर रेशम के कीड़ों का पालन, रेशम कीट का पालन सेरीकल्चर। टॉक्सिकोनोलॉजी, टॉक्सिकोलॉजी, टॉक्सिकोलॉजी किसका अध्ययन है? तो टॉक्सिकोलॉजी जहर का अध्ययन है। टॉक्सिकोलॉजी जहर का अध्ययन है। टैक्सोनॉमी मूल रूप से डैश से संबंधित है। तो टैक्सोनॉमी जैव विविधता से संबंधित है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर होगा जैव विविधता। टैक्सोनॉमी जैव विविधता से संबंधित है। जीवाश्मों जीवाश्मों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? जीवाश्मों के अध्ययन को जीवाश्म विज्ञान कहा जाता है। बायोसिस्टमेटिक्स का उद्देश्य क्या है? तो बायोसिस्टमेटिक्स का उद्देश्य अध्ययन के सभी क्षेत्रों से विभिन्न की समग्रता पर उनके विकासवादी इतिहास और उनके फाइलोजेनी की स्थापना के आधार पर जीवों का वर्गीकरण। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर होगा। विभिन्न प्रकार के ऊतकों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो ऊतकों का अध्ययन ऊतक विज्ञान। Option D.
जानवरों के उनके पर्यावरण के साथ संबंधों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो जानवरों के उनके पर्यावरण के साथ संबंधों के अध्ययन को इकोलॉजी। जानवरों के उनके पर्यावरणों के साथ संबंधों को इकोलॉजी। शैवालों के अध्ययन से जुड़ी वनस्पति शाखा का नाम, तो शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी। शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी। एपीकल्चर किससे संबंधित है? तो एपीकल्चर मधुमक्खी पालन से संबंधित है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर होगा। एपीकल्चर का संबंध मधुमक्खी पालन से है। रेशम के कीड़े का पालन कहलाता है, तो रेशम के कीड़े का पालन सेरीकल्चर। ऑप्शन डी, रेशम के कीड़े का पालन सेरीकल्चर। एंटोमोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो एंटोमोलॉजी में कीटों का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर होगा। एंटोमोलॉजी में कीटों का अध्ययन किया जाता है। परिस्थिति विज्ञान इकोलॉजी का किससे संबंध है? तो इकोलॉजी का संबंध शरीर संरचना और वातावरण से है। इकोलॉजी का संबंध शरीर संरचना और वातावरण से है। तो आज हम लोगों ने जीव विज्ञान की शाखा से पूछे गए सभी प्रश्नों को किए हैं। अगले वीडियो में कोशिका से पूछे गए सभी प्रश्नों को करने वाले हैं। तो आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।